Striped का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Striped का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे स्ट्राइप किया गया हो या जो स्ट्राइप किया जा चुका हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Striped कह सकते हैं, यानी कि जिस पर कोई धारी डाली गई हो या जो धारीदार हो या लकीरदार हो। इसके अलावा Striped जो है वो स्ट्राइप का past tense और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि स्ट्राइप की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Striped. और स्ट्राइप का अर्थ होता है धारी डालना, धारी बनाना, धारी या लकीर डालना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने धारीदार पायजामा पहन रखा था तो आप कहेंगे he was wearing striped pyjamas, he was wearing striped pyjamas. या अगर आप ये कहना चाहें कि दीवार के साथ एक धारीदार सोफ़ा है तो आप कहेंगे there is a striped sofa along the wall, there is a striped sofa along the wall. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसकी धारीदार टाई बड़े करीने से बंधी हुई थी तो आप कहेंगे his striped tie was neatly knotted.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।